नमस्कार, मैं हूं सौरभ बोरासी। आप देख रहे हैं fishfarming in Low Cost channel। काफ़ी महीने बाद वीडियो डाल रहा हूं, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थी अब, लेकिन वो नहीं रही है। ये वीडियो में मुझे वॉइस ओवर करना पड़ रहा है। ओपन स्पेस इतना ज़्यादा एरिया था कि बहुत ज़्यादा हवा चल रही थी और ये वीडियो है आ, दो महीने पहले का, जब थोड़ा बारिश भी नहीं थी, हल्का गर्मी थी, तो हवा बहुत चल रही थी और आंधी तूफ़ान का टाइम था। उस समय मैं भोपाल से 40 किलोमीटर दूर मेरे यहाँ विदिशा के पास में एक तालाब पर मैं मुरेल का सीड का डिलीवरी के लिए गया था। यहाँ पर मैं कुछ बोल रहा हूँ, जो भी अभी बोल रहा हूँ वही चीज़ बोल रहा हूँ, लेकिन हवा इतनी थी कि आपको सुना ही नहीं दे पाएगा। मैं आपको बता देता हूँ, ये एक्चुअली में साजिद भाई हैं, ये जो दाढ़ी पे हैं, ये जोधपुर से आए हुए थे हमसे सीड लेने। तो हम यहाँ डिलीवरी करने आ रहे थे तो साथ में ये भी आ गए कि कैसे होती है डिलीवरी ये देखने के लिए। बगल में टोपी पे जो हैं वो कैप पहने हुए वो संतोष भैया हैं, जिनके यहाँ हम सीट देने गए थे, उन्हीं का तालाब है और उन्होंने ही हमसे सीट बुलवाए हैं। अब यहाँ पर आपको ये देखना होगा कि हमने किस तरीके से सीड दिया है और साइज़ आप देखिएगा, और अंत में एकदम वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक सरप्राइज़ रहेगा। एक ही वीडियो में ये दोनों चीज़ें आपको जो मिलेगी वो आप देखेंगे। तो अभी तक चैनल अगर subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर लीजिएगा। ये संतोष भैया ने हमसे स्पेशल बड़ा सीड की डिमांड करी थी और बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी का मांगे थे कि अच्छी क्वालिटी भले ही महंगा हो और सीड जो है वो साइज़ बड़ा हो। तो हमने इनके लिए अच्छे से डेवलप किया। लगभग लगभग एक केजी में 50 से 60 पीस चढ़ने लगे थे तब इनको डिलीवर किया ये सीड, जिससे इनकी मॉर्टलिटी बिल्कुल भी नील थी लास्ट तक में। हालांकि 100 लाइन में 150 लाइन में भी नील ही होती है, बट इसमें और ज़्यादा अच्छा सर्वाइवल आता है और ग्रोथ बहुत ही गज़ब की रहती है। वो आपको वीडियो के अंत में दिख जाएगी, क्योंकि ये दो महीने पहले का वीडियो है जो प्रेजेंट में मैं डाल रहा हूँ, लेकिन है दो महीने पहले का। तो अभी इस बच्चे का जो साइज़ हो गया है, वर्तमान साइज़ भी आपको इसके लास्ट में दिख जाएगा, वीडियो के लास्ट में। ये डालते हुए वीडियो में दिख रहा है आपको ये बच्चा जो है। मुरेल में दो तीन चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कि जब सीड डालते हैं <clears throat> कहीं पे भी, तो मुरेल तालाब को छोड़ के साइड में भागने की कोशिश करता है। जब भी कहीं डिलीवर्ड होता है, नई जगह पे जाता है वो, तो वो बाहर भागता है, किनारे किनारे घूमता है। हालांकि दूसरी मछली जितनी होती हैं, अगर वो किनारे पे आ जाती हैं, साइड में किनारा पकड़ती हैं, तो उनको माना जाता है कि ये थोड़ी डैमेज हो गई है। बट मुरेल की ये फितरत है, ये नेचर ही है कि वो शुरू के दो चार घंटे साइड में रहता है। एक वियतनामी कोई भी ऐसा करती है और ये भी करता है, ये एकदम साइड में ही बैठा रहेगा। जब एडॉप्ट करेगा तालाब को तब ये अंदर जाएगा, उसके बाद ये साइड में नहीं दिखेगा। अभी ये साइड में किनारे पे बिल्कुल ऐसा बैठा रहेगा जैसे कि आप पकड़ लो, लेकिन हाथ लगाओगे तो भाग जाएगा। और साइड में पूरा किनारे किनारे पे ये गोल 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 चक्कर लगाएगा, उसके बाद ही ये अंदर जाएगा। तो कभी आप जैसे डालते हैं सीड तो आप टेंशन ना लें, और उस वजह से क्या बहुत सारे लोगों को अनजाने में ऐसा लगता है कि अरे ऐसा तो नहीं है कि बीमार हो गया है या डैमेज हो गया है, किनारे पे है। एक्चुअली में उसकी हैबिट ही है, उसकी नेचर ही है ऐसा। और जंप करना, साइड में आना, ये मुरेल की हैबिट है, तो आप उससे घबराएं ना। आप बीच में जाके साइड में कैसे भी आप बच्चा डाल सकते हैं, वो साइड में रहेगा और फिर बाद में दो चार घंटे उसको चाहिए, चार घंटे बाद ऑटोमेटिक अंदर चला जाएगा। अब ये बड़ा सीड लेने का इनका मकसद ये था कि इसके पीछे में एक बड़ी सी खदान है, मतलब खदान, मिट्टी की खदान थी भैया की, तो उसमें ये डालेंगे जल्द से जल्द इसको बड़ा करके, क्योंकि बड़ा साइज़ ही वहाँ जाएगा। ये नर्सरी है, ये जो दिख रही है आपको ये नर्सरी है। हालांकि इस पर जाल नहीं लगा है, कुछ लोग ये सोचेंगे कि जाल नहीं लगा, लेकिन जाल लग गया था, सेकेंड डे ही जाल लग गया था। ये भैया का मैं इंटरो इंट्रो दे रहा था, बट हवा के कारण शायद बेकार हो गया वो, तो मैं अलग से ही अभी मैं जाऊंगा दोबारा। और अभी मैं नेक्स्ट वीडियो जो बनेगा वो भैया का इंटरव्यू बनेगा और भैया के एक्सपीरियंस क्या है और उनके क्या साइज़ हो गए हैं, आप उनके ज़ुबानी आप देख लीजिएगा नेक्स्ट वीडियो में। बाकी ये वीडियो में इनके बच्चे डल गए हैं और बच्चा जो है आज कुल मिला के दो से ढाई महीना होने वाला है बच्चे को, आराम से ढाई महीना होने वाला है। और अभी जो है इनका काफ़ी सारा बच्चा जो है वो 400 ग्राम 500 ग्राम आ चुका है। ये देखने में, सोचने में, सुनने में थोड़ा सा अजीब सा लगता है, बट होता है जब क्वालिटी बनाई जाती है या फिर जब बड़ा साइज़ का सीड को डेवलप किया जाता है, स्टॉक किया जाता है तो वो करता है। और अच्छे से गाइडलाइन, और कई बार ऐसा रहता है कि मिट्टी पानी वो इतना अच्छा सूट करता है मुरेल को कि मुरेल बहुत स्पीड से बढ़ती है किसी किसी जगह, और कहीं कहीं पे थोड़ा सा उसको स्लो बढ़ता है। तो ये मिट्टी पानी की वजह से भी हो जाता है। तो भैया की मिट्टी जो पानी है वो बहुत सूट करा है। ये देखिए साइड साइड में अब ये रेल के डब्बे की तरह घूमने लगे हैं और थोड़े दो तीन घंटे बाद ये अंदर चले गए थे। <coughs> बच्चे एक्टिव रहते हैं, बस वो साइड में बाहर भागने का रास्ता ढूंढते हैं कि कहाँ से हम वापस चले जाएं जहाँ से आए हुए हैं। अब आप देखिए किस तरीके से भैया ने अपने हाथ में जो पकड़े हुए हैं, ये वर्तमान का साइज़ है इसका। तो इसको देख के वाकई में बहुत अच्छा लगा मुझे। भैया अपडेट भेजते रहते हैं कि कितना साइज़ हुआ, मैं लेता रहता हूँ अपडेट उनसे, उनके बच्चे की। अब जो है नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा यही साइज़ कितने टाइम में कैसे हो गया, कितना दाना लगा, ये सब चीज़ें भैया के आप मुख से आप खुद सुनिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा। अभी फ़िलहाल में इतना ही इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में भैया का इंटरव्यू लिया जाएगा और उसको आप देखिएगा, बड़ा दिलचस्प वीडियो होगा वो। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जब तक के लिए आप subscribe करके रखिए जिन्होंने नहीं किया है, और जिन्होंने किया है उनका धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, नमस्कार।